हाई वीवर्स जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम आपके साथ सेर करेंगे नान चाप की रेसिपी जो मुंबई और सूर्थी स्ट्रीट फूड की एक स्पेसियालिटी है आस्तान फूड रेसिपीस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब क कीमे को बॉल करने के लिए हमने पांसोग्राम कीमे में एक ठीसपून नमक और एक तीसफ्न अध्रकौ लेसून का पेश्त डालकर प्रेसर कुकर में तीन सीटी आने तक इसे medium flame पर अच्छे से boil कर लिया है और हमने high flame पर इसके पानी को अच्छे से सुखा लिया है high flame पर कीमे को तेल में fry होते हुए 2-3 minute हो चुकी है अब हम गेस की flame को medium करेंगे और इसमें add करेंगे 1.5 teaspoon लाल मिंच पाउडर एक teaspoon नमक, नमक हम यहाँ पर कम add करेंगे क्योंकि नमक हमने कीमे को boil करते वक्त भी add किया है और add करेंगे 1.5 teaspoon धनिया पाउडर, 1.5 teaspoon हल्दी पाउडर इन सब मसालों को कीमे के साथ अच्छे से mix कर लेंगे और medium flame पर कीमे को मसालों के साथ 5-7 minute के लिए पकाएंगे कीमे को मसालों के साथ पकते हुए पास से 7 minute हो चुकी है अब हम इसमें add करेंगे 2 medium size की कटी हुई प्याज इसी के साथ हम इसमें add करेंगे 2 medium size के कटे हुए टमाटर और 4 बारिक कटी हुई छोटी हरी मीच इन सब को अच्छे से mix कर लेंगे और इसे ढख कर तब तक पकाएंगे जब तक प्याज और टमाटर सोफ्ट हो जाए गेस की फ्लेम को हम medium रखेंगे यह देखिए हमारे प्याज और टमाटर अच्छे से सोफ्ट हो चुके हैं इसे एक बाद चेक कर लेंगे और अब हम इसमें add करेंगे एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर एक टीस्पून जीरा पाउडर हाफ टीस्पून गरम मसाला अच्छे से mix कर लेंगे दोसे तीन मिनिट के बाद अब हम इसमें add करेंगे बारी कटा हुआ हरा धनिया इसी के साथ हम इसमें add कर देंगे दो नीम्बू का रस mix कर लेंगे और अब हम इसमें add करेंगे 3 medium साइस के आलू इन आलू को हमने boil कर के अच्छे से mais कर लिया है अब हम गेस की फ्लेम को ओफ करके आलू को कीमे के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यहाँ पर हमारी नान चाप की स्टफिंग बिल्कुल तयार है हमने नान को बीच में से कट कर लिया है अब इसका जो नीचे वाला हिस्सा है उस पर हम बटर लगाएंगे आप यहाँ पर तेल या घीका भी इस्तेमाल कर सकते हैं देखे बटर अच्छे से लगाने के बाद हम इसको गरम तवे पर रखकर लो फ्लेम पर कुछ सेकेंड के लिए अच्छे से रोष्ट करेंगे जान रहे कि हमें यहाँ पर गेस की फ्लेम को लो ही रखना है हमें इनको तवे पर 60-35 सेकेंड के लिए ही रोष्ट करना है अब हमारी रोष्ट की उवी नान की स्लाइस पर हम एट करेंगे हमारी तयार की उवी स्टफिंग और पूरी स्लाइस पर इसे अच्छे से अप्लाई कर लेंगे ये देखे हमने नान की नीचे वाली स्लाइस पर अच्छे से स्टफिंग अप्लाई कर ली है अब इसकी उपर वाली स्लाइस को इस पर रख के अच्छे से कवर कर लेंगे 500 ग्राम कीमे का इस्तेमाल करके हमने जो स्टफिंग बनाई है वो सांत नान चाप के लिए काफी है अब हम इनको एक बार फीसे रोष्ट कर लेंगे तवा गरम होने के बाद हम इसे बटर से ग्रीस कर लेंगे आप यहाँ पर तेर या घीका भी इस्तेमाल कर सकते हैं अब हम इस पर एट करेंगे हमारी बनाई हुई नान चाप और थोड़ा बटर हम इसकी किनारियों पर से भी एट करेंगे इसके उपर के हिस्से पर भी हम बटर एपलाई करेंगे और गेस की फ्लेम को मीडियम रखके इसको एक तरफ से एक मिनिट के लिए अच्छे से रोष्ट कर लेंगे अब इसे पलट कर दूसरी तरफ से भी एक मिनिट के लिए अच्छे से रोष्ट कर लेंगे देखे गेस की फ्लेम को हम यहाँ पर मीडियम रखेंगे हमने इनको दोनों तरफ से अच्छे से रोष्ट कर लिया है अब हम इनको तवे पे से निकाल कर बाकी की नान चाप को भी इसी तरह मीडियम फ्लेम पर अच्छे से रोष्ट कर लेंगे तो खाने के लिए तैयार है मुंबई और सूरत का फेमस नान चाप अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें और कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि ये रेसी पे आपको कैसी लगी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूले